रादे रादे दोस्तो हरे कृष्णा उम्मीद करते हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे आनंद में होंगे मजे में होंगे और ये शाम का टाइम हो रहा है मैकसिमम अभी साथ बज़रे हैं और क्या कहते है यहाँ पर एक्ष्ली में बनाने जारी हूं मतलब के तील और मौमफली के गज़क बनाने जारी हूं मतलब लड़ू बनाने कि धी आही हूं क्यों किचन शक्राइब कर रही है। एक तरफ दाल बठा रखा मतलब आज सबूennes भी है। यहां फे मैं एक तरफ 27 तो यहां पर और ना हमारे याना जैसे के अब तो वैसे भी ठंडी आ चुकी है बच्चों के लिए बहुत मन था बच्चों का खाने का तेल की लड़ू और गज्जक आजकल बाहर भी मतलब मिलने लगे हैं मौंफले गज्जक यह सब चीज मिलने लगे हैं तो बाहर का बतानी किस तरह से बनाते हैं किस तरीके से नहीं इस बज़े से फिर बच्चों का मन भी था तो मैंने सोचा कि चलो घर पे लिया के बना दिया जाए और ठाको जी को भी भोग लगा दिया जाएगा और आज वैसे भी एक अदसी है तो ठाको जी को तो वैसे भी प्री यह है तील तो मुंफली के छिल्के सारे हटा दी और मैंने मतलब जार में डालके और इसको बारिक कर लूँगे और मैंने हरी लाइची भी कूट जो दाने उते हैं उसको मेन अच्छी तरह बारिक पीस लिया था होकली में और एक तरफ मैंने कड़ाई में पानी डालकर उसमें गुर डालके रख दिया हैं मतलब होने के लिए चासनी बन रही है गुड़ की एक तरफ और लगया देखिए आप गुड़ भी अच्छी तरह से पिघल गई है और इसको में अच्छी तरह से पकाऊंगी पढ़ियां से जैसे कि एक तार्की हो जाए और वैसे भी हमारे यहां भी हार में तो हमारे यहां खिचड़ी कहा जाता है मका सकरात के दिन आहां वहां के ना यह सब छुआ जाता है तो मेरे सोसरान में यह सब नहीं होता है इसलिए मैंने बना लिया है वनना हम मेरे पिहर में यह बनाया नहीं जाता पहले ही क्योंकि हमारे यहां जिसे दानों देते हैं मतलब मखःत्म मकस्नाथ के दिन तो महीं पहले ही दम पहले नए जाती आ लृत तो पहले को कि गातरा ते मैं मेरे शुसराल में इस motives पहले ही बना ले रही हूं और वैसे बी बच्चों का मनतल और वैसे भी करषी का छाड़ जा है 20 दिन बचे हैं 14 दिसम्बस है एक मैने के लिए खरमास बिचड़ जाएगी तो यहां पेना मैंने पानी ले लिया है और पानी में यह चासनी डालके मतलब गुड़ की चासनी जो ना जो बनाई हूं वो में देख रही हूं तो यह रबबड की टाइप का हो गया है तो हम कभी भी हम चेक करें पानी मतलब एक टोरी पानी लेकर मैं थोड़ा सा पानी लेकर उसमें चेक कर सकते हैं अगर यह ना जैसे टौफी होता है टौफी के तरह बन जाए ना मतलब रबड टाइप का हो जाए ना तो समझ लेजिए कि आपकी चासनी हो चुकी है एक तार की उसके वास से मैंने यह तील है और जो क्या कहते है मुमफली है उसको मैने बासली हो लेकर लिया था मतलब ख्ला करी के भूण अज सोची थी कि इस इसका मैं चिक्की बना दू ते फैल के जए जएविसे यहार होता जाएगा तो लेकिन मेरी बेटी में वैसी करने जाका जाेगा मेरी बेटी बी यहीं बन्धा हो जाएगा नद फिर बंधा नहीं जाएगा यह तो बस इसको मैं लड़ओं को अकार दे दे रही हूं मतलब गोल टाइप का मतलब अकार दे दे रही हूं और उसके बासे मैं सबसे पहले अपने ठाकवर जी को भोग लगाऊंगी क्योंकि यह मैं फर्स्टाइम बना माना है। सेढ़ टंडी के हचारी हूं। सबस्क्राइस के तुर्स चीजरा मम शलना है। जी दाल को रेलों vivo फ़ीजिया। यहां पर मेरी बेटी को सबर नहीं हो रहे था वो लेके मतलब खाई उसे भी अच्छा लगा तो मैंने आपको बता है था ना कि मैं बजार गई हुए थी मतलब के मतब खाना बुनाने से पहले बिद्ध न हैं शची को मधा क्धा यह हिर नहीं पर देर हो च्छी आफ सोचती हूं करने के लिए लेकिन देखुँगी अभी मतलब कि अभी मैं भी बहुत जल्द करूंगी कादसी कबरत जिस दिन ठाक़ुजी ने मेरे मन में डाल दिया उस दिन में स्टार्ट कर दोंगी और आज है नेक्स्ट डे आज है ठोस्ट डे तो यहाँ पे मतलब की अभी मैक्सिम्माम ना साड़े आठ कुछ आजकल थोड़ा बहुतान ठंड के बजह से ना मैं थोड़ा पना मतलब दिन चरिया में थोड़ा परिवर्ताम नाय हूं मतलब यही होता है कि सुभवर सुपह मैं सुष्ती हूँ कि बच्चे चले जाएं, हैस्पेंटी चले जाएं, सारा काम मेरा लिपट जाया उक्ष कि हमारे जहते हैं यहां बिदाएंग और आप लोग देख सकते हैं आप लोग को डिख रखा है देवाल को कपड़ ना सूखता नहीं है मतलब बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है यह होता है नम जब अगल अगल का घर बन जाए ना तो बस धूपान ही बन दो गया लेकर गर्मियों में ठीक रहता है फिर में आ गई हूं किच्छन में और यहां पर में थोड़ा सा आटा लगा रहा उसके पाराथे घट गए थे तो फिर में दुभारा आना मतलम मैंने सोचा था कोई बात ने किच्छन के सापसफा यह अच्छे से करके फिर में बनाओंगी तो क्रिश्णा के लिए भी हो जाएगा और ठाको जी के लिए आज दोवाद ऐसी भी है न तो ठाको जी के लिए गुनगुना पानी पिती हूं और एक कप चाय में कोई नमक वेगरा नहीं खाती हूं मैं सुचते हूं कि पहले घर का काम हो जाए यह लोग चले जाए उसके बास से मैं अच्छे से करते हूं काति के महने में जितना जल्दी उठा जाता है उतना अच्छा होता है तो मैं इस बजे से मैं सबको भेज के घर का काम लिपता कर ही अपना आराम से पुजा वेगरा करके उसके बास से बास में खाना काती हूं तह मैं हूं कृष्णा है इस fuer Lars परास मिला कहते हूं और एक तरफ चावल बेठा रखा है थोड़ा सा तो मैं सबजी के साथ ले लूँगी और यहां पे न मतलब ठाको जुकर भोग लगा कर उसके बाद से ही लूँगी तो यहां पर पराठे भी बन चुकी है चावल भी बन चुकी है तो बेठा का चावल होता है न वहीं बनाया ह है मैंने जैसे कहते है न मार पसाना वाला चावल नहीं है पानी सोची तो थीक बुकरन बनाने करें को थोड़ा सा बनाना था मुझे को इसलिए मैंने पतीली में बैठा दिया था और इसमें चावल निकाल दिया है और इसमें तुलसी दल रख दिया है अब में अपने मंदि मेरे दोनों ठाकोर जी है तो इनके पास पर्दा भी लगा दिया है तो बस यही था तो यहां पर भोग लग चुकी है अब में इसे उठा लोंगी तो आप लोग देख सकते हैं मेरे मंदिर में कुछ अलगी मतलब है यहां पर मैंने कलस स्थापना कर रखा यह मैंने ना ओलाइ अपने डिटेशन बॉक्स में आप लोग महां से चेक आउट कर सकते हैं और बहुत प्यारे यह मेरे को मिला और बहुत बढ़िया मतलब प्राइज में मिला मेरे को बहुत तारीक के सथा यह पूरे ब्रास का है कभी अच्छी तरह से में आप लोग को दिखा दूँगी यह क विडियो में तब तक के लिए रादे रादे हारे कृष्णा जय मता दे